इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
HealthBest Kidbest Syrup बच्चों के लिए आवश्यक विटामिन और खनिजों वाला एक स्वास्थ्य पूरक है, जो पोषण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने में मदद करता है। ये स्वस्थ प्रतिरक्षा विकसित करने और शारीरिक वृद्धि और स्वस्थ विकास में सहायता करने के लिए विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन ई से समृद्ध है। ये सिर्फ नखरेबाज खाने वालों के लिए आदर्श हो सकता है, जिन्हें अपने दैनिक आहार से आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, शरीर के सभी अंगों में ऊतकों की वृद्धि और मरम्मत के लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है। दो, नियासिनमाइड तंत्रिका स्वास्थ्य और त्वचा कोलेजन के लिए महत्वपूर्ण है। तीन, जिंक प्रतिरक्षा प्रणाली को हमलावर बैक्टीरिया और वायरस से लड़ने में मदद करता है। चार, डी पैंथेनॉल विटामिन बी पाँच का एक प्रोविटामिन है और त्वचा पुनर्जनन और त्वचीय स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। पाँच, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड शरीर को भोजन को ईंधन में बदलने, वसा और प्रोटीन को चयापचय करने, तंत्रिकाओं के उचित कामकाज को बनाए रखने और लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने में मदद करता है। छह, थियामिन हाइड्रोक्लोराइड एरोबिक चयापचय, कोशिका वृद्धि और तंत्रिका आवेगों के संचरण के लिए आवश्यक है। सात, विभिन्न प्रकार की एंजाइम प्रतिक्रियाओं के लिए राइबोफ्लेविन की आवश्यकता होती है। आठ, तांबा कोलेजन के निर्माण में मदद करता है, आयरन के अवशोषण को बढ़ाता है और ऊर्जा उत्पादन में भूमिका निभाता है। नौ, बायोटिन शरीर को वसा और कार्बोहाइड्रेट को चयापचय करने में मदद करता है। दस, सेलेनियम एक आवश्यक ट्रेस खनिज है जो संज्ञानात्मक कार्यों और स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए महत्वपूर्ण है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।